बच्चों आप सभी को मेरा बहुत बहुत नमश्कार आज इस भाग में हम आपकी विवसाइक अध्यान पुस्तक के दूसरे अध्याय का पहला भाग शुरू करने जा रहे हैं लेकिन इस अध्याय को शुरू करने से पहले मैं चाहता हूँ कि आप थोड़ा याद करें कि हमने पिछले अध्याय में क्या पढ़ाए बच्चों पिछले अध्याय में हमने प्रबंध की बारीकियों को समझा हमने उसके अर्थ को उसके महत्वों को जाना और हमने उसमें एक टॉपिक या एक बिंदू ऐसा भी देखा था जहां हमने बात की थी कि प्रबंध को कला माना जाए उसे विज्ञान माना जाए उसे पेशा माना जाए अगर आप उस विशय को याद करें तो उसमें हमने बात की थी कि प्रबंध के अंदर कला और विज्ञान की भाती सैध्यांतिक साहित्यों का जिक्र किया जाता है अर्थात कला और विज्ञान की तरह ही प्रबंद में भी कई सिध्धान्त होते हैं कई साहित्य इसके उपर बने हैं जिनका प्रयोग प्रबंदकों द्वारा अपने दिन चर्या में उनके व्यवसाइक व्यवहार में किया जाता है यहां अध्याय ऐसे ही सिध्धान्तों की बात करता है इसलिए इस अध्याय का नाम है प्रबंद के सिध्धान्त तो पिछले अध्याय में पड़ी हुई बातों को इससे जोडते हुए यदि आप आगे बढ़ें तो आप पाएंगे कि जैसा कि हमने पिछले अध्याय में देखा कि प्रबंध एक जटिल प्रक्रिया है प्रबंध एक सामान्य प्रक्रिया भी है अर्थात प्रबंध हर प्रकार के वेवसाय या संगठन में अनिवार्य है प्रबंध ही वो कुंजी है जो किसी वेवसाय को अर तो प्रबंद इतना महत्वपूर्ण इतना सामान्य परंदु साथ साथ इतना जटिल होने के कारण कई बार प्रबंदकों को अपने व्यवसाय के अंदर दिन प्रतिदिन के व्यवहारों अथ्वाकारियों के दौरान ऐसे स्थितियों का परिस्थितियों का या समस्याओं का स तो आईए अब हम बात करते हैं कि प्रबंद के सिधान्त है क्या और इनकी प्रकृती क्या है इनका महत्व क्या है फिर हम आगे प्रबंद में उप्योग होने वाले विभिन प्रकार के सिधान्तों पर भी चर्चा करेंगे प्रबंद के सिधान्त की अर्थ की बात की जाएं तो इसके अर्थ में हमें ये ध्यान रखना होगा कि प्रबंद के सिधान्त निर्णे लेने वो व्यवहार के व्यापक व सामान्य मार्गदर्शक की तरह होते हैं एक व्यवसाय में प्रबंधक को निर्णे लेते वक्त किस प्रकार का व्यवहार दिखाना अर्थात किस प्रकार की सोच रखनी है या किसी भी परिस्थिती में उसे किस प्रकार उस परिस्थिती का सामना करना है और कैसे वहां निर्णे लेना है उसमें ये सिध्धान्त मार्क दर्शक का कारे करते हैं उधारन के लिए मान लीजे कि एक कर्मचारी की पदोनती यानि प्रमोशन करना है और फर्म के या व्यवसाय के प्रबंधक को इस बारे में निर्णे लेना है हो सकता है एक प्रबंधक पदोनती का निर्ण वरियता को ध्यान में रखे करें अरथात एक्सपीरियंस को ध्यान में रखे करें कि जो करमचारी ज्यादा आनुभवी है ज्यादा वो experienced है उनको पदोनती यानी promotion दी जाए जबकि हो सकता है कि दूसरी तरफ एक ऐसा प्रबंधक भी हो जो ये प्रमोशन या पदोन्ती योग्यता के सिधान्त पर करे कि भले ही एक कर्मचारी उतना अनुभवी ना हो परंदू यदि वो बहुत योग्य है तो हो सकता है यह प्रबंधक उसे पदोनती प्रदान करें तो दो प्रबंधक दो अलग प्रकार के सोच, दो अलग प्रकार के सिधान्त, दो अलग प्रकार के निरने अर्थात सिध्धान्त प्रबंधकों को उनके सोच के अनुसार मार्क दर्शन प्रदान करते हैं जिनके सहायता से प्रबंधक अपने वेवसाय से जुड़े हुए निर्णे लेते हैं वो अविभिन्य परिस्थितियों का सामना करते हैं लेकिन इसके साथ ही हमें यह भी ध्यान रखना होगा और यह याद करना होगा कि हमने पहले अध्याय में पढ़ा था कि प्रबंद के सिधांत विज्ञान के सिधांत से भिन्न होते हैं क्योंकि विज्ञान के सिध्धान्त सामान नेते बेलोच नहीं होते अर्थात उन्हें बदला नहीं जा सकता हम उन्हें जरूरत परिस्थिती वह अपनी सोच के अनुसार बदल नहीं सकते एक बार जो विज्ञानिक सिध्धान्त बन गए उन्हें उस प्रकार ही हमें लोग में ला सकते हैं ऐसा इसलिए भी है क्योंकि प्रबंध के सिधान्त मानविय विवहार से जुड़े हैं एक प्रबंधक को वैज्ञानिक के तरह किसी लैब में अपने परिक्षण नहीं करने होते हैं बलकि प्रबंधक को अपने व्यवसाई में लोगों समूहों वह उनक कि मानव का व्यवहार भी अलग-अलग समय में कभी एक जैसा नहीं होता तो व्यवहार इतना प्रगितिशील या परिवर्तनशील है तो प्रबंध के जो सिध्धान्त हैं उन्हें भी बदलते रहना होता है उन्हें परिस्थित्यों के मांग के अनुसार बदलकर उपयोग म लाना होता है तो बच्चो अब हमें प्रबंध के सिधान्तों के बारे में थोड़ी सी जानकारी तो हो गई है हम जानते हैं कि हमें मार्क दर्शन देते हैं यह हमें अपने निर्णे लेने में सहयता करते हैं हम यह भी जान गहें कि यह लोचदार होते हैं इन्हें बदला ज चलते हैं और हम प्रबंद के सिधान्तों के कुछ प्रकृतियों के बारे में जानते हैं बचों सबसे पहली प्रकृति तो यह निकल कर आती है कि प्रबंद के सिधान्त सामान्य मार्ग दर्शक के रूप में होते हैं अर्थात ये सिध्धान्त हमें किसी भी समस्या का एक बना-बनाया तयार किया हुआ सत्प्रतिशत समाधान नहीं देते हैं ये केवल मार्ग दरशन प्रदान करते हैं इन्हें उपयोग किस प्रकार करना है और उससे समस्याओं को किस प्रकार सामना करना है या प्रबंधक के अपने योगेता पर निर्भर करता है ये सिध्धान्त केवल मार्ग दर्शन के लिए हैं ये हमें बताते हैं कि इस परिस्थिती में हमें क्या-क्या फैसले लेने का हमारे पास एक अवसर है या हमारे पास क्या-क्या फैसले लेने की शक्ती है और किस प्रकार के फैसलों का हमें किस प्रकार का परिणाम देखने को मिल सकता है इस मार्ग दर्शन के आधार पर प्रबंधक के उपर होता है कि वो फैसले किस तरह से लेता है अर्थात प्रबंध के सिधान्त केवल मार्ग दर्शन देते हैं कभी भी हमें समस्या का शत्त प्रतिशत समाधान प्रदान नहीं करते हैं। लेकिन इसकी दूसरी प्रकृती यह है कि प्रबंद के सिधान्त सार्व भौमिक होते हैं। सार्व भौमिक का अर्थ बचों यह है कि यह सिधान्त किसी भी प्रकार के संगठन में, किसी भी स्तर के प्रबंद में किसी भी व्यक्ति द्वारा कभी भी उपयोग किये जा सकते हैं ऐसा नहीं है कि कुछ सिधान्त कुछ प्रकार के संगठनों के लिए हैं और कुछ अन्य प्रकार के संगठनों के लिए सभी सिधान्त सभी प्रकार के संगटरों में सभी प्रबंदकों द्वारा उपयोग किये जा सकते हैं सिर्फ परिस्थितियां देखनी होती है तीसरी प्रकृतिया विशेष्टा यह निकल कर आती है कि प्रबंद के सिधान्त भी विज्ञान के सिधान्तों के तरह ही शोध पर निर्मित है अर्थात प्रबंद के सिधान्त कोई मनगणत कहानिया नहीं है इन्हें निरंतर शोध द्वारा परिक्षणों द्वारा प्रबंदकों के अनुभवों और विवहार के द्वारा सीख कर बनाया गया है हम आगे आने वाले हिस्सों में पढ़ेंगे कि कैसे प्रबंदके सिधान्त के निर्माताओं ने अलग अलग तरह के परिक्षण, शोध, अथ्वा अपने विवहार वा अनुभव का इस्तमाल करके इन सिधान्तों का निर्माण किया है क्योंकि ये सिधान्त हमारे दिन परतिदिन के कारियों से जुड़े हुए हैं इसलिए इनका निर्माण भी दिन परतिदिन कारियों को करते हुए सीख कर शोध करके किया गया है इसके बाद जो प्रकृति है उसकी बाद हम पहले ही कर चुके हैं कि ये सिधान्त लोचदार होते हैं अर्थात इन्हें समय, परिस्थिती वो सोच के अनुसार बदला जा सकता है और बदल कर उपयोग में लाया जा सकता है ये कोई कठोर सिधान्त नहीं है जिने जैसा है वैसा ही इस्तमाल करना हो इन्हें बदल कर लोचदार तरीके से उपयोग में लाया जा सकता है एक सबसे बड़ी विशेष्टा इन सिधान्तों की यह हैं बच्चों की ये सिधान्त विवहारिक है अर्थातिय सिधान्त हमें निर्जीव वस्त्वों के बारे में नहीं बताते हैं बलकि ये हमारे संगठन के जो प्राणी है जो लोग है कर्मचारी है वो जितने भी ऐसे समू है लोगों के जो मिलकर संगठन के कारियों को करते हुए उसके उदेशों के प्राप्ती की कोशिश करते हैं ऐसे लोगों को उनके विवहार के बारे में समझाता है वो विभिन्न प्रकार के विवहारों के समय किस प्रकार का निर्ने एक प्रबंदक को लेना चाहिए ये वो हमें बताते हैं ये सिध्धान्त मुख्यत है लोगों के विवहार पराधारित है कि अलग-अलग परिस्थितियों में लोगों के विवहार कैसे होंगे और उन परिस्थितियों और विवहारों के अनुसार हमें कैसे उनका सामना करना है ये हमें सिध्धान्तों के द्वारा सीखने को मिलता है ये जीवित प्राणियों के व्यवहार से सीधित और पे संबंधित सिधान्त हैं। इसके अतरिक्त सिधान्तों की सबसे बड़ी खूबी अविशेष्टा कह सकते हैं कि ये हमें कारण वो परिणाम संबंध बताते हैं। प्रबंद के सिधान्त कारण वो परिणाम के बीच संबंद स्थापित करते हैं जिससे कि एक बार यदि हमने किसी एक कारण वो उसके एक परिणाम के बीच यदि संबंद स्थापित कर लिया तो आने वाली कई उस प्रकार की समान परिस्थितियों में हम उस कारण को पाते हैं तो हम उसके परिणाम की पहले से ही तयारी कर सकते हैं क्योंकि यह सिधान्त हमें बता देते हैं कि यहाँ परिणाम इस कारण से हुआ है या इस कारण यह परिणाम हो सकता है तो यह जानकर फिर हम ऐसी सभी परिस्थितियों में इन सिधान्तों के उपयोग से अपने निरने ले सकते हैं तो बच्चों अभी हमने प्रबंद के सिधान्तों के कुछ यह विशेशताएं देखी हमने देखा कि इस सिधान्त कैसे हमें बताते हैं कि कारण और परिणाम की बीच क्या संबंध है यदि एक कारण है तो उसका क्या परिणाम होगा और क्या ऐसे सभी कारणों ऐसे सभी परिस्तियों में हम इसको लागू कर सकते हैं यह हमें सिध्धान्तों के द्वारा पता लगता है आप और सीखेंगे जब आगे सिध्धान्तों को जानेंगे इसके अलावा हमने देखा कि यह सिध्धान्त वेभारिक है, यह सार्व भौमिक है, यह शोद द्वारा निर्मित है, यह लोचदार है, वह यह केवल सामाने मार्ग दर्शन प्रदान करते हैं अब सिध्धान्तों की प्रबंद में एक बहुत महत्वपूर्ण भौमिका है यह प्रबंदकों को उनके ड्यानिक कारियों और विवहारों में बहुत सहायता करते हैं तो अब आगे हम बात करेंगे कि यह सिध्धान्त इतने महत्वपूर्ण क्यों है, यह कैसे प्रबंदकों की सहायता करते है बच्चों सिधानतों का सबसे पहला महत्व यह है कि यह प्रबंधकों को वास्तविक परिस्थितियों का सूक्ष्म ज्यान प्रदान करते हैं अर्थात प्रबंधकों का जो कार्य है वो वास्तविक जीवन से जुड़ा हुगा है कि आए दिन किसी व्यवसाय में किसी करमचारी को कोई समस्या हुई, किसी कारिशाली में कोई समस्या हुई, परिचालन के दोरान कोई समस्या हो गई, हमें अपने लक्षी को प्राप्त करने में कोई समस्या हो गई, किसी प्रकार की विपदा आ गई तो ऐसे वास्तविक परिस्थितियों में एक प्रबंधक को अपने वैवसाई को उन परिस्थितियों से निकालने के लिए निर्णने लेने होते हैं प्रबंध के जो सिध्धान्त हैं वो ऐसे ही वास्तविक परिस्थितियों से हमें अवगत कराते हैं क्योंकि ये सिध्धान्त बनाने वालों ने इन्हें अपने जीवनकाल में अपने अनुभव और अपने अनुभव से निकली वास्तविक परिस्थितियों के परिणामों वह उनसे सामना करने के तरीकों को देखते हुए, सीखते हुए इन सिध्धान्तों को बनाया है तो जब आज भी एक प्रबंधक इन सिध्धानतों का उपयोग करता है तो उसे अलग-अलग सिध्धानतों से अलग-अलग परिस्थेतियों में वास्तविक निर्ने किस प्रकार लेने हैं उसमें उसे सहायता मिलती है इसके अतरिक्त सिधान्तों को मानना उनको उपयोग में लाना एक व्यवसाई को उसके संसादनों के अधिक्तम उपयोग में भी साहिता करता है अर्थात यदि कोई संगठन और उसका प्रबंधक सिधान्तों को मानते हुए अपने निर्णे लेता है तो उसके संसाधनों का व्यर्त होना कम हो जाता है और वो संसाधनों का अधिक्तम उप्योग कर पाते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि किसी भी कंपनी या व्यवसाई में मानुविया वभातिक दोनों संसाधन स्रीमित होते हैं इसलिए यह अनिवारी होता है कि इनका अधिक्तम सर्वश्रेश्टम उपयोग किया जाए। अधिक्तम उपयोग से अभी प्राय है कि संसादनों को इस प्रकार उपयोग किया जाए कि उनसे कम से कम लागत पर अधिक से अधिक लाब प्राप्थ हो सके। तो हम चाहेंगे कि हम अपने संसादनों को इतने कुशलता से उपयोग करें तो उन पे लागत कम आए और लाब अधिक प्राप्थ हो तो सिद्धान्तों के सहायता से एक प्रभंदक अपने निर्णय वा कारियों में जब कारण वा परिणाम के संबंद का अनुमाल लगाते हैं जब वो यह सोचते हैं कि यदि इस प्रकार का निर्णय लिया जाएगा तो उसके कारण यह परिणाम निकल कर आ सकता है और इस प्रकार के निर्णय से भूत काल में ऐसकुछ गल्तियां अगर हो चुकी है तो वो उन गल्तियों से सीख सकता है जब एक प्रवंदक अपनी गल्तियों से सीखेगा कारण वो परिणाम को समझेगा तो वो आगे उनी गल्तियों को दोहराने से बचेगा जिससे कि संसाधनों की बर्बादी कम होगी और उनका स्रेश्टतम उपयोग किया जा सकेगा तो एक तो हमने देखा कि सिधान्त हमें वास्तविक परिस्थितियों में निर्णे लेने में सहायता करते हैं दूसरा हमने यहाँ देखा कि यह सिध्धान्त हमें अपने संसादुनों के अधित्तम उप्योग में भी सहायता करते हैं इसके अलावा बच्चों जब कोई प्रबंधक सिध्धान्तों की सहायता से निर्णे लेता है तो वो निर्णे वैज्ञानिक निर्णे कहलाते हैं ऐसा इसलिए है क्योंकि पहली बात तो ये सिध्धान्त भी बहुत सोच समझ कर कारण परिणाम आदिजाच परकर बनाई गए है। इनको बनाने के पीछे वज्ञानिक परिक्षण की तरह शोध किया गया है फिर ये सिध्धान्त बने है। इसके उपरांत यदि कोई प्रबंधक इन सिध्धान्तों का उप्योग करता है तो इसका अर्थ है कि वह किसी परिस्थिती में सोच रहा है कि यह परिस्थिती किस प्रकार की है, इसमें क्या कारण और क्या परिणाम है, इस प्रकार की परिस्थिती के लिए कौन सा सिध्धान उप्योगत रहेगा इस प्रकार की परिस्थिती में यदि इस सिधान्त को उप्योग करके हम यह निर्णे लेते हैं तो उसका क्या परिणाम हो सकता है तो जब कोई प्रबंधक ये सब सोच कर सिधानतों की उपयोग से निर्णे लेता है तो उसके निर्णे सोच समझे वैग्यानिक निर्णे कहलाते है वह फिर अपने मन की या जो मन में आया वह सुनकर निर्णे नहीं लेता है या जिस से सुना वह सुनकर निर्णे लेता है फिर वह प्रबंदक सोच समझ कर सभी तरकों को देखकर निर्णे लेता है और ऐसे निर्णे वैज्ञानिक निर्णे कहलाते हैं इसके अलावा प्रबंद के सिध्धान्त बदलते परियावरण की आवश्यक्ताओं को भी पूरा करते हैं हमने पीछे पढ़ा कि प्रबंद के सिध्धान्त लोचपूर्ण होते हैं यानि वो व्यवसाईक परियावरण और परिस्थितियों के हिसाब से ढाले जा सकते हैं। फिर हमने पिछले अध्याय में यह भी पढ़ा कि व्यवसाई या प्रबंद एक बहुत ही गतीशी लिक्रिया है। हमारे व्यवसाई जिस प्रकार का संगठ हैं हम चला रहे हैं उसके आसपास का वातवरण और परिस्थितियां कभी एक समान नहीं रहती। वो दिन प्रतिदिन निरंतर बदलती रहती हैं। और ऐसे बदलते परियावरण में प्रबंधन को भी बदलना होता है। प्रबंधन को बदलने में सिध्धान्त बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं। उधारण के लिए प्रबंध के सिध्धान्त श्रम विभाजन को बढ़ावा देते हैं। अब आगे पढ़ेंगे इस बात को कि प्रबंद के सिधान्त कई सारे जगहों पर इस बात पर जोर देते हैं कि हमें श्रम विभाजन करना चाहिए श्रम विभाजन कारतिय हुआ कि श्रमिकों को उनकी शमता के अनुसार कार्ये बाटा जाए और फिर एक श्रमिक या एक श्रमिक समुहु एक प्रकार के कार्ये में ही विशिष्टी करण प्राप्त करें सिधान बार बार इस बात को कहते हैं आधुनिक समय में भी ये बात विवसायों पर लागू होते हैं अर्थात समय बदलने के बाद ये सिधान जो कई दशकों पहले बने आज भी इनकी द्वारा बताई गए ऐसी कई बाते हैं जो विवसायों पर लागू होती हैं जैसे ये श्रम विभाजन की बात है आज भी कमपनियां श्रम विभाजन पर जोर दे रही हैं श्रम विभाजन ही नहीं वो कारी विभाजन पर भी जोर दे रही हैं आज भी कमपनियां इस बात को देखती और अमल में लाती हैं कि कारीयों को विभाजित किया जाए और फिर यहां भी देखा जाए कि यदि कोई का या कोई प्रणाली या कोई परिचालन ऐसा है जो वेवसाय के लिए अच्छा नहीं है तो उसे छोड़ा जाए उसे बंद किया जाए इसके कई उधारन आज के वेवसायों में मिल देखने को मिलते हैं जैसे कि हिंदुस्तान लिवर लिमिटेड के निर्णय कहां में उधारन ले सकते हैं कुछ समय पहले उन्होंने अपने मूल कार्य से हटकर जो उनका एक व्यवसाय था रसायनों और बीज का उस व्यवसाय को नहीं छोड़ दिया क्योंकि उन्हें लगा कि उन्हें अपने मूल कार्य में विशिष्टी करण पर ध्यान देना चाहिए बजाए इसके इन बाते हैं जो प्रबंद के सिध्धान्त हमें बताते हैं और यह बाते बदलते समय के साथ भी उतनी ही मजबूती से लागू होते हैं तो इनको पालन करने से हम भी अपने आपको बदलते समय के साथ बदल सकते हैं अपने प्रबंधन को उसमें ढाल सकते हैं इसके अलावा प्रबंद के सिधान्त सामाजिक उत्तरदायत्वों को पूरा करने में भी सहयता करते हैं कैसे आप आगे पढ़ेंगे कई ऐसे सिधान्त है जैसे एक सिधान्त है समता का सिधान्त जो कहता है कि यदि दो लोग एक जैसे अनुभाव एक जैसे सैक्षणिक योग्यता वह एक जैसे कार्य में है तो ऐसे दो लोगों में हमें वेतन देते वक्त या व्यवसाई में उनके साथ किसी भी प्रकार का व्यवहार करते वक्त हमे किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं करना चाहिए तो जब हम भेदभाव की नीती को हटाते हैं तो हम अपने एक सामाजिक उत्तरदाइत्व पूरा करते हैं जब हम विशिष्टी करण की बात करते हैं तो हम संसादनों को व्यर्थ होने से बचाते हैं इससे भी हम समाज के प्रती उत्तरदाईतों को पूरा कर रहे हैं। ऐसे कई सिधान्त कई बाते हमें सिखाते हैं जिनकी सहायता से हम अपने सामाजिक उत्तरदाईतों को पूरा कर सकते हैं। प्रबंद का आखरी महत्व यह है कि यह प्रसिक्षण, सिक्षा वो अनुसंधान में भी सहायता करते हैं अर्थात प्रबंद के सिधान्त कई सैक्षणिक संस्थानों में प्रबंदकों की सिक्षा के दौरान उन्हें तयार करने में उप्योग किया जाते हैं उन्हें सिखाया जाता है इन सिध्धान्तों के द्वारा की एक प्रबंधक कैसे बने एक अच्छा कुशल प्रबंधक कैसे बने प्रबंध के सिध्धान्तों को कई साहित्यों में उप्योग किया गया है जिनको पढ़कर लोग प्रबंध से जुड़ीवी सिक्षा वो प्रिस प्रकृति और महत्वों को यदि हम समझ लेते हैं तो हमारे व्यवसाइक वास्तविक जीवन में इनको हम उप्योग में ला पाएंगे और हम इनके सहायता से अपने व्यवसाइक को बड़े ही सुचारू रूप से चला पाएंगे बच्चों जब प्रबंध वह सिधान्तों के इतिहास की बात होती है तो यह इतिहास बहुत लंबा जाता है पिछले कई शताबदियों से जब से व्यवसाइ शुरू हुआ इससे जुड़े हुए सिधान्त विक्सित होते रहे विशेश रूप से जब उद्योगी करण का यूग आया जब उद्योगों का जन्म हुआ जब कारखान और फैक्ट्रियों का जन्म हुआ उस वक्त सिधान्तों के विकास ने गती पकड़ी उस समय काल को क्लासिकल समय के नाम से भी जाना जाता है उस समय के कई ऐसे लेखक हुए जिन्होंने सिधान्तों के बारे में काफी जादा शोध किया और कई सर्वमानने सिधान्तों को निर्मित किया ऐसे ही दो बहुती विख्यात विचारक थे जिनके बारे में हमें सध्याय में आगे पढ़ेंगे उनमें से एक थे F.W. टेलर वो दूसरे थे Henry Fayol हम इनके द्वारा प्रती पादित सिधानतों के बारे में विस्तार में चर्चा करेंगे अगले भाग में आज के इस भाग में हमने प्रबंद के सिधानतों के अर्थ विशिष्टाओं वो महत्व को देखा आने वाले भाग में हम बहुत महत्वपूर बातों पर चर्चा करेंगे जो की टेलर और फेवल दूसरे दिये गए सिधानत है आशा करता हूँ आज का ये भाग आपको अच्छा लगा होगा वो इसकी बाते आपको समझाये होंगी आज के लिए इतना ही धन्यवाद सब्दापन आपको समझाये होंगी पर चर्चास के लिए